नमस्ते दोस्तों, मैं VARSHA BHAWSAR Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए मटर के चीले की रेसिपी लेके आई हूँ, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप अपने बच्चों के टिफ़िन में इसे बना के दे सकते हैं या फिर सुबह के नाश्ते में एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं matar ka chilla. तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने डेढ़ कप फ्रेश मटर के दाने लिए हैं। इसे मैंने मिक्सी जार में डाल दिया है। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक हरी मिर्च कटी हुई। इसी के साथ हम डालेंगे कुछ पीसेस यहाँ पर अदरक के। अदरक डालने से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और कुछ मैंने यहाँ पर धनिया की पत्तियाँ ली है, इसे भी इसमें ऐड कर देते हैं। तो धनिया की पत्ती डालने से ये होगा कि एक तो चीले का कलर भी बहुत अच्छा आएगा, साथ ही में स्वाद भी अच्छा लगेगा। और अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी, और पानी डाल के इन सभी चीज़ों को महीन पीस लेंगे। तो पीसते समय अगर आपको पानी की आवश्यकता और हो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं और बिल्कुल स्मूथ सा इसका पेस्ट बना लीजिए। तो इस पेस्ट को मैं डाल देती हूँ एक मिक्सिंग बाउल में। तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि इसे दरदरा नहीं पीसना है, बिल्कुल इसे बारीक पेस्ट बनाना है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पौना कप बेसन, साथ ही कुछ मसाले डाल देते हैं, जैसे एक चम्मच में नमक डाल रही हूँ और आधी चम्मच में डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा हम यहाँ पर डाल देते हैं चिली फ्लेक्स। तो इसका जो तीखापन है आप अपने स्वाद अनुसार मैनेज कर लीजिए। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च की जगह काली मिर्च पाउडर का यूज़ कीजिए। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। वैसे आप चाहें तो यहाँ पर लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। तो ये देखिए सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर ली है, लेकिन इस समय ये काफ़ी गाढ़ा है तो हम इसमें थोड़ा पानी डाल के इसका जो घोल है चीले की तरह बना लेंगे। तो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें डाल दिया है और पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद एक बार इसे अच्छे से फेंट लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस बैटर का कितना अच्छा सा कलर आया है। तो इस समय भी मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा पानी मैं यहाँ पर और ऐड कर देती हूँ। तो पानी डाल के एक बार इसे अच्छे से फिर से फेंट लेते हैं। तो चीला बनाना बहुत ही आसान है, आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो ये बैटर बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी मैंने किस तरह से इसे रखा है। तो एक तरफ मैंने गैस चालू करके गैस पे तवा रख दिया है, तवा गर्म हो चुका है। तो अब मैंने इस पर आधा चम्मच तेल डाला है, तेल को चारों तरफ फैला दिया है। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच भर के ये बैटर डाल दिया है। तो बैटर डाल के हम इसे चीले का शेप दे देंगे। मैं बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं बना रही हूँ। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। एक तरफ से इसकी स्किन जैसे ही ड्राई होती है हम साइड में भी थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और दोनों तरफ से हम इसे अलट पलट करके अच्छा सा सेक लेंगे। तो आप चाहें तो इस चीले को घी में भी बना सकते हैं या फिर बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक तरफ से होने के बाद मैं इसकी साइड चेंज कर देती हूँ और इधर भी हम थोड़ा सा तेल लगा के इसे अच्छे से सेक लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं बहुत ही जालीदार, बहुत ही टेस्टी चीला बना है ये। तो दोनों तरफ से अच्छे से सिकने के बाद हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और दूसरा चीला भी हम इसी तरह से बना लेंगे। तो इसे भी मैं इस तरह से चीले का शेप दे देती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरी सभी रेसिपीज़ इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो VARSHA BHAWSAR'S RECIPES पे विज़िट कीजिए। ये मेरा नया चैनल है, इसकी जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप चेक कीजिए और प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर से कीजिए। तो इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा तेल लगा देती हूँ और इसे भी दोनों तरफ से हम इसी तरह से सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही जालीदार, बहुत ही स्वादिष्ट चीला बनकर बिल्कुल रेडी है। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए और रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो वीडियो।